आज हम बनाने वाले हैं matar paneer, लेकिन बहुत ही कम चीज़ों से जो कि आपके घर पर ऑलरेडी अवेलेबल होगी। तो वीडियो को मैं स्टार्ट करती हूँ बिना किसी डिले किए। तो आप देखिए, सबसे पहले तेल के अंदर आपको लहसुन, मिर्ची, अदरक को डालकर आपको 10 से 15 सेकंड का वेट करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर डालना है प्याज। आपको यहाँ पर बहुत ही ज़रूरी चीज़ ये है कि आप इसकी भुनाई किस तरीके से कर रहे हो और मैं आपको जैसे बता रही हूँ, आपको पूरा उसी तरीके से फॉलो करना है एक बेस्ट रिज़ल्ट के लिए। तो आप देखिए, जब कलर चेंज हो जाए तो आपको डालना है यहाँ पर साथ में ही टमाटर। तीन प्याज का यूज़ की थी मैंने और चार टमाटर का। इस तरीके से आपको क्वांटिटी रखना है, नमक डालना है और इसको अच्छी तरीके से आपको भूनना है। ढक ढक कर आप चाहो तो भूनो या फिर आप इसको डायरेक्टली भी ऐसे भून सकते हो। और जब ये कुछ इस तरीके से हो जाए, गैस का फ्लेम बंद करना है और उसको ठंडा होने देना है। उसके बाद आप देखिए, एक आपको जार लेना है इस तरीके से और ज़रूरत पड़ती तो आप थोड़ा सा इसमें पानी डाल दीजिए और आप इसको एक, इसका एक पेस्ट तैयार कर लीजिए इस तरीके से। उसके बाद आप देखिए, जब इसका पेस्ट हो जाएगा इस तरीके से तैयार, मैं आपको ऐसे दिखाती हूँ कि ये इस तरीके से इतना बारीक पेस्ट आपको इसको तैयार कर लेना है। दूसरी ओर आप देखिए, पनीर के पीसेस लेने हैं, साथ में कुछ काजू जिसको मैंने भिगो कर रखी थी, जो मलाई होती है ना घर की दूध की, बस वही मलाई आपको दो से तीन चम्मच लेकर इसको भी आप इस तरीके से इसका भी एक पेस्ट तैयार कर लीजिए। अगर आपको अच्छा लग रहा है थोड़ा सा तो अगेन आप इसको क्या कीजिए, फिर से ग्राइंड कर लीजिए। तो आप देखिए ये इस तरीके से स्मूथ पेस्ट इसका आपको तैयार कर लेना है। दूसरी ओर आप देखो तेल जैसी गर्म मुझे आपको डालना है, सारे टाइप ऑफ खड़े मसाले या जितने भी आपके घर पर अवेलेबल है। उसके बाद आपको लाल मिर्च पाउडर डालना है, गैस का फ्लेम लो पे रखना है ताकि मसाले जले नहीं। उसके बाद जो सारे पेस्ट हमने तैयार किए थे वो डाल देना है। साथ में ही आपको डालना है हल्दी पाउडर आधा चम्मच, दो चम्मच धनिया पाउडर, आधे चम्मच से थोड़ा ज़्यादा garam masala और आधे चम्मच से थोड़ा सा कम जीरा पाउडर। ये सारे मसाले डालने के बाद आपको उसको बहुत ही अच्छे तरीके से इसकी करनी भुनाई, जब तक इसकी क्वांटिटी भी रिड्यूस ना हो जाए और इसमें से अच्छी तरीके से ऑयल एकदम सेपरेट भी ना हो जाए। तो आप देखिए इसको ढक ढक कर बीच में या फिर ज़रूरत पड़ती तो आप नहीं ढकोगे तो भी चलेगा, बट आप इसको ढककर अच्छी तरीके से भूने और आप देखिए इसका ऑयल भी सेपरेट हो गया, क्वांटिटी भी हो गई रिड्यूस। साथ में आप देखिए ये हरे मटर जिसको मैंने पाँच मिनट के लिए पानी में उबाल ली थी, साथ में जो हमने पेस्ट रेडी किए थे वो आपको डाल देना है और फिर से आपको इसको अच्छी तरीके से क्या करना है, भूनना है। गैस का फ्लेम आप मीडियम टू लो रखिए और उसको अच्छी तरीके से आपको चलाते रहना है ताकि कोई भी चीज़ें बिल्कुल भी जलनी नहीं चाहिए। साथ में यहाँ पर आप देखिए मैंने थोड़ा सा kasuri methi का यूज़ किया है, आपके पास नहीं है तो आप मत डालिए, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा।
फिर से आप भूने और जब तक इसका अच्छे से ऑयल सेपरेट ना हो जाए, अब अब आप साइड में देखिए अच्छी तरीके से आपको ऑयल सेपरेट होता हुआ दिखता रहेगा। अभी आप डाल दीजिए पनीर। तो ये पनीर मैंने घर पे बनाई थी, तो आप भी ऐसे घर पे पनीर बना सकते हो। साथ में थोड़ा धनिया की पत्ती और पानी। अगर आपने भी घर पर ही पनीर बनाए हो तो आप क्या कर सकते हो, वो जो पानी होता है ना पनीर का बचा हुआ, आप वो भी डाल सकते हो। तो मैंने भी थोड़ा सा पानी का यूज़ किए हुआ वाले। उसके बाद आपको जितना भी थिकनेस चाहिए, जैसा भी चाहिए वो हिसाब से आप पानी डाल दीजिए और उसको ढककर पाँच से सात मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पे आपको उसको उबलने देना है। और जब ये कुछ इस तरीके से इसकी ग्रेवी हो जाए, गैस का फ्लेम आप बंद कर दीजिए और आप इसको सर्व कर सकते हो। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई करना, आपको पसंद आएगा। और ऐसी वीडियोस के लिए गाइस आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस करना। बहुत से लोग क्या करते हैं कि सब्सक्राइब तो करते हैं बट बेल आइकन नहीं प्रेस करते, जिस वजह से वीडियो के नोटिफिकेशन आप लोगों तक नहीं जा पाती है। अगर वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को एक लाइक करना, कमेंट करके ज़रूर बताना और वीडियो को शेयर। बाय।